नमस्कार दोस्तों, मैं Yogesh biology with Yogesh में आपका स्वागत करता हूं। तो चलिए, जैसा कि आप लोगों में से डिमांड आ रही थी सर, जो rk pillai बुक है उसमें बायोकेमिस्ट्री या जो हम कहें बायोमोलिक्यूल वाले चैप्टर के जो क्वेश्चन आंसर हैं उसको सॉल्व करा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज हम। तो यहाँ देखो, सबसे पहला जो आपका क्वेश्चन है वो है lactose is composed of. Lactose जो है वो किससे मिलके बना होता है? तो आपको बता दूं, लैक्टोज एक आपका क्या है, डाइसेकेराइड, यानी कि ये ऐसा पॉलीसैकेराइड है जिसमें आपको दो यूनिट मिलती हैं शुगर की। कौन कौन सी? तो एक होती है आपकी ग्लूकोज की यूनिट और दूसरी होती है आपकी गैलेक्टोज की यूनिट। ठीक है, तो इन दोनों को आप मिलाएंगे तो अब आपका क्या बन जाएगा, लैक्टोज। तो आप देख लीजिए ऑप्शन ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज, आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है carrier proteins are involve. Carrier protein जो होती है वो इन्वॉल्व होती है किस चीज के लिए? तो देखो, जो आपकी सेल मेम्ब्रेन होती है, सेल मेम्ब्रेन में जो ट्रांसपोर्टेशन होता है, जैसे मान लीजिए ये सेल मेम्ब्रेन है, इस सेल मेम्ब्रेन में किसी मॉलिक्यूल को ट्रांसपोर्ट करने के लिए यहाँ पर क्या लगे होते हैं, ट्रांसपोर्टर लगे होते हैं। जैसे इस मॉलिक्यूल को यहाँ से अगर दूसरे जगह अगर जाना है एक्स्ट्रा सेलुलर में, तो ये इसको सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करके जाना पड़ेगा। तो सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करने के लिए बहुत सारे क्या लगे होते हैं, ट्रांसपोर्टर protein लगे होते हैं। उन्हीं ट्रांसपोर्टर protein में से एक है आपकी कैरियर ट्रांसपोर्टर protein. ये क्या करती है, ये इन मॉलिक्यूल्स को ट्रांसपोर्ट करने का काम करती है। और जो कैरियर ट्रांसपोर्टर protein होते हैं ये आपके कंसंट्रेशन ग्रेडियंट पे बेस होते हैं, मतलब high concentration to low concentration यहाँ से मॉलिक्यूल ट्रांसपोर्ट कर जाएगा। ठीक है, तो अगर हम बात करें पैसिव ट्रांसपोर्ट की, पैसिव ट्रांसपोर्ट का मतलब होता है जहां पर कोई एनर्जी की रिक्वायरमेंट ना पड़े, कंसंट्रेशन के बे, बेस पे आपका ट्रांसपोर्टेशन हो जाए, उसको हम कहते हैं पैसिव ट्रांसपोर्टेशन। ठीक है, तो ये आपका कैसा होगा, पैसिव ट्रांसपोर्ट। एक्टिव ट्रांसपोर्ट जबकि क्या होता है, जहां पर एटीपी की रिक्वायरमेंट पड़े, एनर्जी की रिक्वायरमेंट पड़े किसी मॉलिक्यूल को ट्रांसपोर्ट करने में। नेक्स्ट है फॉस्फोलिपिड आर. फॉस्फोलिपिड जो होते हैं वो कैसे होते हैं, तो आपको बता दें इसी सेल मेम्ब्रेन में आपके जो फॉस्फोलिपिड होते हैं वो सेल मेम्ब्रेन में मौजूद होते हैं। और आपको पता होगा सेल मेम्ब्रेन का जो नेचर होता है वो कैसा होता है, आपका हाइड्रोफोबिक भी होता है, हाइड्रोफिलिक भी होता है, इसीलिए हम उसको क्या कहने लगते हैं, एम्पीपैथिक कहने लगते हैं। ठीक है, इसके बाद है नेक्स्ट है नील linoleic acid is unsaturated fatty acid and its content highest. ये हाईएस्ट कंटेंट किसमें पाया जाता है, तो देखो लिनोलेइक फैटी एसिड जो है वो एक आपका अनसैचुरेटेड फैटी एसिड है, क्लियर है। लेकिन ये अनसैचुरेटेड फैटी एसिड में भी आपका कौन सी कैटेगरी का है, ये है आपका पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड का, यानी कि ये आपके प्यूफा का एक एग्जाम्पल है। और ये किसमें आपको अच्छा खासा कंटेंट मिलेगा, तो ये मिलेगा आपको जो सनफ्लावर सीड होते हैं वहां इनका कंटेंट अच्छा खासा देखने को मिलेगा आपको। ठीक, चलिए नेक्स्ट है arachidonic acid. Arachidonic acid is, arachidonic acid क्या है, तो देखो अरेकिडोनिक एसिड आपका एक क्या है, पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड का एक एग्जाम्पल है, ठीक है। पॉली अनसेचुरेटेड, अगर आपने हमारा वो वीडियो नहीं देखा है जिसमें हमने फैटी एसिड, फैटी एसिड के रिगार्डिंग कई सारे जो एग्जाम्पल हैं उनके लिए एक ट्रिक तैयार की थी, जिसको पाँच मिनट में आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैं लिंक दे दूंगा, ठीक है। तो अरेकिडोनिक फैटी एसिड जो है वो आपका पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड का क्या है, एग्जाम्पल है। तो आपका एक आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका cellulose is a polymer. Cellulose किसका पॉलीमर है? तो देखो सेलुलोज एक क्या है, पॉलीसैकेराइड। सेलुलोज क्या है, एक पॉलीसैकेराइड। पॉलीसैकेराइड जो है वो आपका एक कार्बोहाइड्रेट है। जब इनके लिंकेज को अगर आप देखोगे तो आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे क्या मिलेगा, बीटा वन फोर लिंकेज। तो आपका फोर्थ ऑप्शन इसमें क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, बीटा वन फोर लिंकेज। जबकि अगर आपसे पूछा जाए स्टार्च जो कि आपके प्लांट में फूड स्टोरेज में देखने को मिलता है, और दूसरा होता है आपका ग्लाइकोजन जो कि एनिमल में फूड स्टोरेज के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, इन दोनों में आपको जो लिंकेज मिलेगा वो मिलेगा अल्फा वन फोर लिंकेज, ठीक है। और कभी-कभी अल्फा वन सिक्स लिंकेज भी आपको देखने को मिल जाएगा। ये जो दोनों हैं ग्लाई-, आपका ग्लाइकोजन और स्टार्च, ये होते हैं आपके फूड स्टोरेज वाले होमोपॉलीसैकेराइड। जबकि आपका जो सेलुलोज होता है ये आपका कैसा होता है, ये भी होमोपॉलीसैकेराइड है, लेकिन ये क्या काम करता है, ये आपका स्ट्रक्चरल पॉलीसैकेराइड का एग्जाम्पल है। तो यहाँ पर आपको जो लिंकेज मिलेगा बीटा वन फोर लिंकेज। नेक्स्ट है spoilage of oil can be detected by which fatty acid. ये स्पॉइलेज ऑफ ऑयल आपको किससे डिटेक्ट होगा, कौन से फैटी एसिड से? तो जब ये टूटता है तो ये इसमें से एक एसिड निकलता है जिसको हम क्या कहते हैं, यूरिक एसिड के नाम से हम इसको जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है most abundant organic compound on earth. पृथ्वी पर सबसे ज्यादा प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला ऑर्गेनिक कंपाउंड कौन सा है? तो सेलुलोज जो है वो आपका सबसे ज्यादा पाया जाने वाला है, क्योंकि जो जितने भी प्लांट हैं, जितने भी प्लांट हैं उनकी जो सेल होती है, प्लांट सेल, वो किस चीज की बनी होती है, सेलुलोज की बनी होती है। और सेलुलोज अपने आप में क्या है, एक पॉलीसैकेराइड है। तो आपका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, सी इज करेक्ट ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है व्हाट इज रिड्यूसिंग शुगर. इनमें से आपका कौन सा रिड्यूसिंग शुगर का एग्जाम्पल है? गैलेक्टोज आपका एक रिड्यूसिंग शुगर नहीं है। तो सीधा सा मैं बता दूं, आप दो एग्जाम्पल याद रखेंगे। सिर्फ आपका एक सुक्रोज नाम का जो आपका, अ, डाइसैकेराइड है, ये आपका क्या होता है, रिड्यूसिंग शुगर होता है। आप लोग कमेंट सेक्शन बॉक्स में आप बताइएगा इस सुक्रोज के अलावा एक और एग्जाम्पल होता है, उसका आंसर क्या होगा। एक तो है सुक्रोज और दूसरा है, आप बताएंगे कमेंट सेक्शन में।
नेक्स्ट है आपका सेलुलोज इज, सेल्यूलोज क्या है? तो अभी मैंने आपको बताया सेलुलोज क्या है, आपका एक पॉलीसेकेराइड है, लेकिन ऑप्शन देखिए डाइसेकेराइड नहीं, पेंटोज पॉलीसेकेराइड, पॉलीसेकेराइड तो है लेकिन पेंटोज वाला नहीं है। तीसरा ऑप्शन है हेटेरो म्यूकोपॉलीसेकेराइड, फिर है आपका ग्लूकोसेन होमोपॉलीसेकेराइड। तो देखो हेटेरोपॉलीसेकेराइड तो ये होता नहीं है, ठीक है, कैसा होता है ये होमोपॉलीसेकेराइड होता है। तो यहाँ देखो ऑप्शन में आपका ये कौन सा निकल के आएगा, ग्लूकोसेन होमोपॉलीसेकेराइड, ठीक है, तो ये आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका chemical formula of starch. Starch का केमिकल फॉर्मूला क्या होता है? तो स्टार्च का केमिकल फॉर्मूला अगर आप देखेंगे, स्टार्च क्या है, एक पॉलीसेकेराइड है, तो ये आपका बी ऑप्शन करेक्ट होगा, क्योंकि इसका फॉर्मूला क्या होता है, C six H ten O five और एन की वैल्यू यहाँ पर लगी होती है। नेक्स्ट है which one of the following glycosidic linkage, इनमें से कौन सा glycosidic linkage is found in maltose. Maltose में कौन सा ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड आपको देखने को मिलता है? तो माल्टोज जो है वो आपका दो शुगर की यूनिट से मिलकर बना होता है, वो कौन सी होती है, ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज। और इनमें जो बॉन्ड देखने को मिलता है वो कौन सा देखने को मिलता है आपको, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा अल्फा वन फोर लिंकेज, ठीक है। इस वाले ग्लूकोज में क्या होगा, अल्फा, इसमें भी अल्फा होगा, लेकिन यहाँ पर आपका फर्स्ट नंबर का कार्बन और यहाँ पर फोर्थ नंबर का कार्बन के बीच में ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड बनेगा। Water is useful in body, body में जो वाटर है वो यूजफुल है, तो किससे, तो it is a very good solvent. Water जो होता है वो आपके बॉडी में क्या है, एज अ सॉल्वेंट काम करता है, हर चीज का ट्रांसपोर्टेशन इसी के जरिए होता है। नेक्स्ट है the most abundant constituent of cell that has unique structure, इनमें से कौन सा है जिसकी एक तो प्रचुर मात्रा में है और यूनिक स्ट्रक्चर है। तो आप देखो यहाँ पे मोस्टली आपको क्या देखने को मिलेगा, water. Type of sugar in DNA, DNA में किस प्रकार की शुगर पाई जाती है, तो सबको पता होगा कैसी होती है, उसमें पेंटोज शुगर देखने को मिलती है। Mixture of oil in water forms emulsion, यानी कि ऑयल को अगर आप किस में मिला दें, वाटर में मिला दें तो इमल्सन बनेगा। If a protein is shaken up with such emulsion, अब इसी इमल्सन में क्या डाल दें आप, protein डाल दें तो क्या देखने को मिलेगा, तो आप देखेंगे उसमें जो इमल्सन होता है ना वो मिलता नहीं है, ऑयल के ड्रॉपलेट्स आपके छोटे छोटे ड्रॉप के फॉर्म में आपको बिखरे हुए पानी में दिखते हैं, और जब आप उसमें protein मिलाएंगे तब आपको देखने को क्या मिलेगा, इमल्सन जो है वो आपका स्टेबलाइज होने लग जाएगा। अगला क्वेश्चन है स्क्लेरोप्रोटीन, स्क्लेरोप्रोटीन आर, स्क्लेरोप्रोटीन क्या होती है, स्क्लेरोप्रोटीन होती है आपकी फाइब्रस protein. ये क्या होती है आपकी फाइब्रस protein, रेशेदार protein. और फाइब्रस protein के जो एग्जाम्पल हैं वो होते हैं आपके केराटिन, जो कि आपके बालों नाखूनों में देखने को मिलता है जो protein. एक है आपका कोलेजन जो कि आपको बोन या जॉइंट में देखने को मिलता है। तो ये आपके both A and B correct option हो जाएंगे।
अगला है the tertiary structure of proteins containing the amino acid cysteine is achieved through, यानी कि ये कह रहे हैं tertiary structure protein containing the amino acid cysteine, cysteine amino acid को कंटेन करता है ये किसके द्वारा, तो यहाँ पर देखो आप डाइसल्फाइड बॉन्ड ध्यान रखेंगे, सिस्टीन सिस्टीन के बीच में क्या बनता है, डाइसल्फाइड बॉन्ड फॉर्म होता है। Which one of the following is not fibrillar protein, इनमें से कौन सा एक फाइब्रस protein नहीं है, रेशेदार protein नहीं है। इलास्टिन एक आपकी फाइब्रस protein है, मायोसिन भी आपकी एक फाइब्रस protein है, केराटिन भी आपको बताया था ये फाइब्रस protein है, कोलेजन भी फाइब्रस protein है, जबकि एल्बुमिन एक प्रकार की सिंपलर protein है। ये कैसी है, सिंपल protein है, ना कि फाइब्रस protein. ठीक है, सिंपल protein कैसी होती है, वाटर सॉल्यूबल, जबकि ये जितने भी फाइब्रस protein है सबके सब कैसे होते हैं, water insoluble. A fatty acid is unsaturated. A fatty acid unsaturated, unsaturated fatty acid कौन है, तो देखो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड में आप देखेंगे एक होता है आपका लॉरिक फैटी एसिड, ठीक है, और फिर होता है आपका मायरिस्टिक फैटी एसिड, और एक और होता है आपका पाल्मिटिक फैटी एसिड, और एक और होता है स्टेरिक फैटी एसिड। ये आपके चार जो होते हैं ये क्या होते हैं, अनसैचुरेटेड फैटी एसिड के एग्जाम्पल होते हैं। ठीक है, सॉरी ये आपके जितने मैंने बताया ये आपके सैचुरेटेड फैटी एसिड के एग्जाम्पल हैं, जबकि यहाँ पे पूछा क्या गया है अनसैचुरेटेड फैटी एसिड का। अनसैचुरेटेड फैटी एसिड में क्या होता है, ये कह रहे हैं कंटेन्स डबल बॉन्ड, और अच्छा सिर्फ अनसैचुरेटेड फैटी एसिड में क्या देखने को मिलेगा आपको, डबल बॉन्ड देखने को मिलेगा। सैचुरेटेड फैटी एसिड में क्या होता है, सिंगल बॉन्ड होता है। नेक्स्ट है triglyceride molecule has, triglyceride molecule जो है उनमें आपको क्या देखने को मिलेगा, तो देखो एक होता है मोनोग्लिसराइड। मोनोग्लिसराइड में क्या होता है, एक फैटी एसिड होता है प्लस एक ग्लिसरॉल होता है, जबकि डाइग्लिसरॉल में क्या होता है, डाइग्लिसराइड में क्या होता है आपका दो फैटी एसिड होते हैं और एक ग्लिसरॉल होगा। ऐसे ही आपका ट्राइग्लिसराइड में क्या होगा, तीन फैटी एसिड होंगे और एक ग्लिसरॉल होगा। ध्यान रखना एक ग्लिसरॉल तो एक ही रहता है हमेशा, जबकि नाम जो है ट्राइग्लिसराइड तो इसमें फैटी एसिड बढ़ जाएंगे। तो देखो three fatty acid with one glycerol, तो आपका ए ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट है number of fatty acids in neutral fat. Neutral fat में कितने फैटी एसिड पाए जाते हैं, तो देखो न्यूट्रल फैट जो है वो इसके पहले जस्ट अपन ने देखा ना triglyceride, triglyceride is a example of natural fat, ठीक है, जो कि आपको कहाँ देखने को मिलता है, सेल मेम्ब्रेन में देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको कितने मिले, ट्राइग्लिसराइड में थ्री फैटी एसिड देखने को मिल जाते हैं।
Which of the following is an example of saturated fatty acid. अभी आपको बताया था सैचुरेटेड फैटी एसिड में कौन-कौन होते हैं, लॉरिक एसिड, तो यहाँ पे लॉरिक एसिड नहीं है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो एक है linoleic fatty acid, linoleic fatty acid और आपका ओलेइक फैटी एसिड, और एक और दिया हुआ है यहाँ पे स्टेरिक फैटी एसिड। तो आप देखेंगे यहाँ सैचुरेटेड में होता है आपका स्टेरिक फैटी एसिड, ठीक है। तो बाकी ये जो तीन दिख रहे हैं ये आपके किसके एग्जाम्पल हैं, ये आपके तीनों आपके अनसैचुरेटेड फैटी एसिड के एग्जाम्पल हैं, वो भी किसके, आपके पॉली अनसैचुरेटेड के हैं। नेक्स्ट है match the correct explanation of the word word and choose the true option. NaCl है, ये कह रहे हैं कि इनऑर्गेनिक माइक्रो माइक्रोमोलिक्यूल है। H2O वाटर जो है ऑर्गेनिक माइक्रोमोलिक्यूल, स्टार्च जो है ऑर्गेनिक माइक्रोमोलिक्यूल। फिर ये कह रहे हैं कि ग्लूकोज जो है वो इनऑर्गेनिक मैक्रोमोलिक्यूल है। तो देखो ग्लूकोज जो है वो आपका माइक्रोमोलिक्यूल, तो ये तो गलत है। स्टार्च जो है वो आपका मैक्रोमोलिक्यूल है क्योंकि पॉलीसेकेराइड है, ये भी गलत है। H2O जो है ये क्या है आपका ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक माइक्रो, ऑर्गेनिक तो होगा ही नहीं क्योंकि इसमें कार्बन की वैलेंसी है ही नहीं, है ना, तो ये भी गलत है। तो आपका ये करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा क्या, sodium chloride is inorganic क्योंकि इसमें कार्बन नहीं है, ठीक है, तो A is correct option. Next है DNA and RNA differ by, DNA और आरएनए किससे अंतर रखते हैं, डिफर करते हैं। तो आपको बता दूं जो डीएनए है उसमें डीऑक्सीराइबोज शुगर होती है, जबकि आरएनए में क्या होती है, राइबोज शुगर। और इसी के साथ आपका जो नाइट्रोजनस बेस है, तो जब आप डीएनए देखेंगे तो डीएनए में आपको मिलेगा क्या, डीएनए में मिलेगा आपको थाइमिन, जबकि आरएनए में आपको मिलेगा क्या, आरएनए में मिलेगा यूरासिल, ठीक है। तो आपको नाइट्रोजनस बेस में भी अंतर मिलता है और साथ में आपको शुगर में भी अंतर देखने को मिल जाता है, ठीक। चलो देखो इसके बाद नेक्स्ट है हेलिकल स्ट्रक्चर। इस तरीके से helical structure of protein is stabilise. ये हेलिकल स्ट्रक्चर protein आपको किसमें देखने को मिलेगा, सेकेंडरी स्ट्रक्चर protein में मिलेगा, जिसमें आप पढ़ते हैं अल्फा हेलिक्स और बीटा सीट। बीटा सीट में आप जब देखेंगे तो यहाँ पर इनके बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म होगा। यही हाइड्रोजन बॉन्ड जो है वो इसको हेलिक्स को क्या करते हैं, स्टेबलाइज करते हैं। नेक्स्ट है बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन कंसिस्ट प्राइमरीली, जो मेम्ब्रेन होती है बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन यानी कि सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन, इसमें प्राइमरीली दो टू काइंड ऑफ मॉलिक्यूल्स कौन से होते हैं, तो आपको पता है इसमें क्या होता है, protein होता है और साथ में लिपिड होता है। तो यहाँ देखो फॉस्फोलिपिड एंड protein, आप परसेंटेज बताएंगे कि protein की परसेंटेज कितनी होती है सेल मेम्ब्रेन में और लिपिड की परसेंटेज कितनी होती है, कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगला है DNA is composed repeating unit. DNA जो है उसमें कौन सी रिपीटिंग यूनिट से फॉर्म होता है आपका डीएनए, तो डीऑक्सीराइबो न्यूक्लियोटाइड, ना कि साइड, ठीक है, टाइड से होगा।
Which one is nucleotide, इनमें से कौन सा न्यूक्लियोटाइड है? तो देखो जितने भी न्यूक्लियोसाइड बनते हैं, साइड साइड वाले जो होंगे उनमें जो सफिक्स लगेगा उसमें सबके पीछे, जैसे कि एडिनोसिन, ग्वानोसिन और थाइमिडीन, उनमें इनमें लगेगा डीन और उनमें लगेगा सीन। किसमें? न्यूक्लियोसाइड में। जबकि पूछा किसमें? टाइड में। तो टाइड में आप आइलेट लगा दीजिए पीछे या फिर एक एसिड लगा दीजिए, तो यूराइलिक एसिड, ठीक है, ये क्या हो जाएगा आपका correct option. Which is wrong about nucleic acid, nucleic acid के रिगार्डिंग कौन सा गलत है? One turn of Z DNA, DNA जो जेड डीएनए है एक लेफ्ट हैंडेड डीएनए है, इसके एक टर्न में कितना बेस पाया जाता है? तो ट्वेल्व बेस पर होता है, ये करेक्ट है, ठीक है। जबकि बी डीएनए जो होता है, बी डीएनए में कितना होता है आपका दस base pair. DNA is single stranded in some viruses, कुछ वायरस ऐसे होते हैं जिसमें जो डीएनए होता है वो कैसा होता है, सिंगल सिंगल स्टैंडर्ड होता है, सही होता है, सही बात है। बताइएगा कौन सा वायरस है जो सिंगल स्टैंडर्ड वायरस है, तो ये भी करेक्ट है। RNA is double stranded occasionally, RNA जो है वो कभी-कभी डबल स्टैंडर्ड हो जाते हैं, ये भी ठीक है। नेक्स्ट लिखा है लेंथ ऑफ वन हेलिक्स, मतलब एक हेलिक्स में, एक हेलिक्स में आप देखेंगे बी डीएनए के, तो एक हेलिक्स में कितने होते हैं, ये कह रहे हैं कि 45 एंगस्ट्रॉन आपकी दूरी होती है। जबकि अगर आप एक टर्न देखेंगे या एक हेलिक्स देखेंगे वहां पर कितना होता है, 10 बेस पेयर होता है। या 10 बेस पेयर के अलावा अगर हम उसकी एंगस्ट्रॉन में दूरी की बात करें तो कितना होता है, 34 एंगस्ट्रॉन देखने को मिलता है। तो यहाँ 45 कह रहे हैं, तो ये आपका रॉन्ग होगा, गलत होगा। न्यूक्लियोसाइड, यहाँ पे क्या लिखा हुआ, साइड लिखा है ना कि tide, can be converted to nucleotide. Side को न्यूक्लियोटाइड में कैसे कन्वर्ट करेंगे, किसको ऐड करके कन्वर्ट करेंगे? तो देखो न्यूक्लियोटाइड साइड कैसे बनता है, न्यूक्लियोसाइड बनता है आपका नाइट्रोजनस बेस प्लस शुगर, ये दोनों मिला दो तो बन जाता है आपका न्यूक्लियोसाइड। ये आपका न्यूक्लियोसाइड है और इसमें आप क्या ऐड कर देंगे, फॉस्फेट ऐड कर देंगे, तो अब ये क्या बन जाएगा आपका न्यूक्लियोटाइड बन जाएगा। तो यहाँ देखिए क्या लिखा हुआ है, किसको ऐड करना है आपको, फॉस्फेट को ऐड कर दीजिए, टाइड बनाना है ना तो फॉस्फेट ऐड कर दीजिए, ठीक। Which of the following is found in both in DNA and RNA? RNA और डीएनए में दोनों में पाया जाने वाला आपको ये बताना है। तो देखो एडेनिन जो है वो आपको दोनों में मिलता है, डीएनए में भी और आरएनए में भी, जबकि यूरासिल आपको आरएनए में मिलेगा, राइबोस शुगर आरएनए में मिलेगा, है ना, और डी जो थाइमिन है वो सिर्फ डीएनए में मिलता है। तो आपको दोनों में कॉमन क्या होगा, एडेनिन।
नेक्स्ट है the difference between DNA and RNA is due to, किसकी वजह से डीएनए और आरएनए एक दूसरे से अंतर रखते हैं। तो आपको बताऊं, जो डीएनए होता है उसमें कौन सी शर्करा होती है, उसमें होती है आपकी पेंटोज शुगर, और इसमें ये फर्स्ट नंबर का कार्बन और ये सेकंड नंबर का कार्बन, सेकंड नंबर के कार्बन में आपका सेकंड नंबर के कार्बन पे जिसमें OH लगा होता है तो ये आपका कहलाता है क्या, राइबोज शुगर। जबकि यहाँ पर अगर O ना हो तो इसको कहते हैं डीऑक्सीराइबोज शुगर। तो आपका एक तो अंतर हो गया शुगर में, दूसरा होता है नाइट्रोजनस बेस में। नाइट्रोजनस बेस में क्या होता है, डीएनए में क्या होता है आपका थाइमिन, जबकि यूरासिल में, यूरासिल जो होता है वो आपके आरएनए में। तो आपका शुगर और शुगर और नाइट्रोजनस बेस में आपको डिफरेंस अंतर देखने को मिलते हैं डीएनए आरएनए में। नेक्स्ट है which one of the following is connected by two hydrogen bond. इनमें से कौन से दो हैं जो हाइड्रोजन बॉन्ड से कनेक्ट होते हैं। तो देखो एडेनिन हमेशा थाइमिन के साथ डबल बॉन्ड बनाता है और ग्वानिन हमेशा साइटोसिन के साथ ट्रिपल बॉन्ड बनाता है। तो यहाँ पूछा है एडेनिन और थाइमिन डबल बॉन्ड बनाएगा, तो एडेनिन और थाइमिन बी करेक्ट ऑप्शन होगा। अगला है अ न्यूक्लियोसाइड इज, न्यूक्लियोसाइड अभी आपको बताया था, साइड में क्या होता है नाइट्रोजनस बेस प्लस आपका क्या होता है शुगर, तो शुगर एंड नाइट्रोजनस बेस, ये है आपका शुगर और बेस, तो आपका A correct option. Last question है adenine guanine cytosine thymine are nitrogenous bases of DNA, the pairing is, pairing कैसे होगी, ए की पेयरिंग किसके साथ होगी, टी के साथ, थाइमिन के साथ, वो भी डबल बॉन्ड के साथ, ग्वानिन के साथ सी की होगी तो ये ट्रिपल बॉन्ड के साथ, तो ये हो गया आपका करेक्ट ऑप्शन। इसी तरीके से आप लेक्चर चाहते हैं तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। धन्यवाद।